और आब बात कर लेते हैं बांगलादेश की बांगलादेश में बावाल थमने का नाम नहीं ले रहा है यहाँ पर हिन्सा और हंगामे का नया वीडियो सामया है जुस Πेर बांगलादेश सेना के साथ मेरा फ़र्धर्शन कारी центр पृर्थी दिखाई में आग भी लगा दी गए इस हमले में 15 लोग हायल हो गए जिनमें वहां की सेना के पांच जवान शामिख है और एक और बड़ी खबर मिल रही हे बांगलादेश से जहां पर काई जगा पर हिंदु के खिलाफ खु लेकर चटगाउं और साथी पंचगर तक हिंदू ने हिंसा के खिलाफ प्रोटेस्ट किया धाका की सरकों पार हिंदू समुदा के हजारों लोगों ने प्रदर्शन किया है प्रदर्शन कर रहे लोगों ने हिंदू की सुरक्षा के लिए कदम उठाने की मांग की और अलपसंख्यक सुरक्षा आयोकी भी मांग की है प् मद्दिरों को तोड़ दिया गया है उनका उनर निर्मान भी किया जाए जो कॉंग्रेज है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कहीं भी मुसल्मानों का प्रक्लीब होगा तो हम है पांगलादेश की सडकों पर उत्रे लाखो हिंदू हिंसा के खिलाफ मार्च हिंदूओं ने मागा हिंसा लाखों की भीर ऐसा जन सेलाब बांगलादेश में या तो उसकी आजादी के आंदोलन में दिखा था या तो अब हिंदूओं की खिलाफ होई हिंसा के बाद दिखा है बांगलादेश की जितने भी बड़े शेहर है हर जगह हिंदूओं का जन सेलाब इंसाफ की मांग के लिए सडकों पर आंदोलन करता दिखा वो चाहे बांगलादेश की राधानी ढाका हो चटगाओं हो या फिर उत्तर बांगलादेश का पंचगड़ हो हर जगह जो तस्वीरे आई वो वहाँ हिंदूओं की एकता और उनके उपर हुई बरबर जुल्मों की कहानी को बया कर रही है बांगलादेश में हिंदूओं के उपर हुए हमलो और मंदिरों को तोड़े जाने के खिलाब सबसे बड़ा जन सेलाब चटगाओं में दिखा लाकों की संख्या में हिंदू प्रदर्शिन में दिखे और सभी ने हिंसा का जम कर विरोध किया बांगलदेश की सलको पर हिंदूों की खिलाब हिंसा कर तगड़ा विरोध राधानी ठाका में दिखा हजारों की संख्या में हिंदू समाज के लोग ठाका की सलको पर इंसाफ की मांग के साथ उत्रे हिंदू समदाई की खिलापोराय अत्यचारों की विरोध में बड़ी संख्या में हिंदू बांग्लदेशी नागरिक धाका में स्टारक पर उठे सेकड़ों लोगों ने सुरक्षा कानुन वस्था की स्थापना और एक धर्म निर्पेक्ष बांग्लदेश की मांग को लेकर नारे लगाते हुए राधानी धाका के शाहबाग चराहे तक मार्च भी किया उधर बांग्लदेश की उत्तर अंचल के पंचगर से भी हिंदू की विरोध प्रदर्शिन की तस्वीरे आईं वहाँ भी सैकड़ों की संख्या में हिंदू प्रदर्शिन करते दिखे बाद कई हिंदू घरों मंदिरों और व्यवसायों को निशाना बनाया गया कई जगा हत्याएं हुई जिसके विरोध में हिंदूओं का गुसा पूर पड़ा और वो सड़क पर उतर आए बांगलदेश के प्रमुक शेहरों के प्रदर्शिन कर रहे हिंदूओं की वहां की सरकार से मांग है जिन की संपत्या नाश्थूई उन्हें मुवावजा दिया जाए और जिन मंदिरों को दोड़ दिया गया उनका अपनह निर्मार किया जाए जिसके साथ ही रदर्शिन कारियों ने कहा कि वो देश छोड़ने वाले नहीं है अपना अधिकार पाने के लिए स्टाल को पर टटे रहेंगे उधर बांगलदेश में हिंदूओं की विरुद रदर्शिन की जलक इधर भारत में भी देखी अलप संख्या का बांगलदेश ये हिंदूओं के साथ एक जुटता दिखाने के लिए जे एन्यू में कैंडल मार्च निकाला गया बीजेपी की चात रुशा खा एबीवीपी के कारे करता हातों में कैंडल लेकर मार्च करते रज़र आये बांगलदेश में अलप संख्योगों पर हमले को लेकर भारत में सियासत तेज हो गई है बीजेपी ने विपक्ष पर इस मामने में चुप रहने का आरोप लगाया है बांगलदेश का हिंदू के लिए ये कॉंग्रेश लोग केतना बार टुईट किया कितना बार ढड़ना पदर्शन किया आज जो कॉंग्रेश है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कही भी मुसल्मानों का तकलिव होगा तो हम है लेकिन हिंदू का तकलिव है हम नहीं है हम खाली हिंडू का बीच में हिंडू को जातियों में तोड़ने का काम ही हमारा मक्षद है याद रखना जो बंगला देश में हो रहा है जो चर्चाइक हो रही थी अभी वहाँ 90 फीस्ती जो हिंडू बचा है वहाँ दलित समधाई से है और मैं इसले कहना चाहूंगा जो सब के मूँ सिलेवे हैं इसले सिलेवे हैं क्योंकि इनके मालूम है कि बंगला देश को हिंडू उनका वोटर नहीं होगा वो हिंदू है ये हो सकता है उसकी गलती हो लेकिन हम उसको गलती नहीं मानते हैं हम उसको मानते है उसका स्वभग्य है कि वो हिंदू है और उसकी रख्पा करना हम सब का ताहित्व है बीजेपी के आरोपो पर कॉंग्रिस सें भी पलट वार किया कॉंग्रिस के सीटेर नेता जोयराम रवेश ने सोशली मीडिया प्लाटपॉम पर किये गए पोस्ट में लिखा कि कॉंग्रिस पार्टी बांग्लदेश के आलपसंखिकों पर हुए हमले पर चिंता व्यट करती है पर उसी मुल्क बांग्लदेश में अंत्रिम सरकार का गठन हो चुका है लेकिन अभी भी हालात तनाफ हो है राधानी ठाका समेट कई शेहरों की सडकों से पोलिस गायब है और सेना ने पूरी तरह मोर्चा संभाल लिया है अभी भी वहाँ से हिंसा की खबरे आ रही है और इस हिंसा की आच विदेशों तक जा पहुची है लंडनओ और पिल्लान में बांगलेशी हिंदू के साथ एक शुटा दिखाते हुए प्रदर्शन किये गए लंडन में संसर्भवन के सामने सेक्टों के सख्ख्यावे लोग हातों में तक्तिया लेकर प्रदर्शन करते दिखेए झाल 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 झाल